हेलो फ्रेंड्स, तो इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कितने टाइप के सैम्पलिंग होते हैं। पहला होता है impulse sampling, दूसरा natural, तीसरा flat top sampling. Impulse sampling बहुत ही सिंपल होता है। इसमें मतलब ट्रेन ऑफ impulse को आप मैसेज सिग्नल से मल्टीप्लाई करते हो और रिजल्टेंट आपका impulse सैम्पल सिग्नल आता है। मतलब हर एक इंटरवल के बाद आप एक मतलब उतने ही एम्पलीट्यूड, मैसेज के एम्पलीट्यूड का एक impulse जो है ऐड करते जाते हैं। इसका फार्मूला ये होता है impulse सैंपल सिग्नल का, one S F equal to one by T S summation N equal to minus infinity to plus infinity G of F minus N F S. ठीक है, अब natural sampling क्या है, एफ एस क्या है, sampling फ्रीक्वेंसी एन इंटीजर है। natural sampling क्या है, इस impulse sampling का मॉडिफाइड वर्जन natural sampling है। Impulse sampling जो है प्रैक्टिकल नहीं हो पाता है, मतलब आप एक इतना आइडियल impulse जनरेट नहीं कर पाते हो आप, ठीक है, तो इसलिए उसका जनरेशन थोड़ा डिफ़िकल्ट होता है। तो natural sampling एग्जिस्टेंस में आया। इसमें क्या होता है, आप impulse ट्रेन नहीं, आप एक पल्स ट्रेन से मल्टीप्लाई करते हो। Impulse ट्रेन नहीं, आप एक पल्स ट्रेन से मल्टीप्लाई करते हैं। पल्स ट्रेन बनाना ही प्रैक्टिकल है, पल्स आप बना सकते हो, ठीक है, मतलब जनरेट कर सकते हो। तो पल्स ट्रेन को आप मैसेज सिग्नल के साथ मल्टीप्लाई करते हो और आपको रिजल्टेंट सैंपल सिग्नल ऐसा मिलता है। तो इसका जो हर एक पल्स जो होता है वो उसका एम्पलीट्यूड जो है मैसेज के साथ कंटिन्यूसली वेरी होता है। देखो हर पल्स कोई फ्लैट नहीं है, सब मैसेज के अकॉर्डिंग वेरी हो रहा है, ठीक है, ये मैसेज है, ठीक है। तो अब देखो इसमें ये प्रैक्टिकल तो है, अभी ये पैम अपन आगे पढ़ेंगे, पैम पल्स एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन को ही natural sampling बोलते हैं। लेकिन ये प्रैक्टिकल थोड़ा सा नॉइज़ जनरेट करता है। क्यों? प्रैक्टिकल तो है, लेकिन देखो आप हर पल्स का जो एम्पलीट्यूड है वो कंटिन्यूसली वेरी कर रहा है। आपको रिसीवर में इसको एग्जैक्ट रिकवर करना है मैसेज को, तो आपको थोड़ा भी नॉइस आया तो आपको रिकवर नहीं हो पाएगा, ठीक है, क्योंकि आपका जो एम्पलीट्यूड है वो कंटिन्यूसली वेरी कर रहा है। तो थोड़ा मतलब नॉइस के नॉइस के लिए जो है बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है ये, ठीक है। तो ये डिसएडवांटेज है आपका आ, ये natural sampling का। और अब देखते हैं कि आ, अगला सैम्पलिंग क्या है। फिर अगला सैम्पलिंग है flat top sampling. Flat top sampling में तो आपका जो वो डिसएडवांटेज चला जाता है, क्योंकि इसमें जो पल्स होता है, हर एक पल्स उसका जो फ्लैट होता है, मतलब सॉरी उसका जो टॉप होता है वो फ्लैट होता है, ठीक है। मतलब ये मतलब मैसेज का इनिशियल जो एम्पलीट्यूड है उसको ले लेता है और उसको मान लेता है और कंटिन्यूसली sampling ड्यूरेशन के थ्रू उसको कंटिन्यू रखता है। फिर अगला पल्स जो है उसका एम्पलीट्यूड चेंज हो जाता है, तो पल्स ट्रेन थोड़ा चेंज हो जाता है। मतलब पल्स ट्रेन तो पल्स ट्रेन तो वही रहेगा, लेकिन जो मॉडुलेटेड सैम्पल्ड वर्जन है, सैम्पल्ड सिग्नल है, वो थोड़ा चेंज हो जाता है, ठीक है। ये मतलब sample and hold circuit use करते हैं, मतलब इनिशियली सैंपल किया उसके बाद उसको होल्ड करता है sampling ड्यूरेशन के थ्रू, फिर अगला सैंपल लिया उसको होल्ड करता है, ठीक है, ये फंडा है।
तो इसमें आप natural sampling वाला एक्सप्रेशन लो one by T S summation G of F minus N F S but उसको एक एक फ़िल्टर या एक सिस्टम के ट्रांसफ़र फ़ंक्शन से मल्टीप्लाई किया H of F H of F क्या है? H of F sinc function है। Tau sinc of F tau e power minus j pi F tau sorry minus हाँ minus j F pi F tau. अब सिंक क्यों? देखो ये एक, आप ये पल्स जो है इसको आप ये मान लो कि एक impulse के साथ impulse के साथ वो पल्स मल्टीप्लाइड है, ठीक है। तो ये पल्स ट्रेन क्या है? Summation of impulse multiply by pulse, rectangular pulse. अब रेक्टेंगुलर पल्स का फ्रीक्वेंसी डोमेन में सिंक होता है, आप सबको पता है, ठीक है। ये इजी मतलब आपको समझ आ गया होगा, ठीक है। अभी अगला तो यही है, वही एक्सप्रेशन यहाँ पे लिखा हुआ है, one by T S summation F minus G of F minus N F S into tau sinc F tau e power minus j pi F tau, ठीक है। ये लेकिन यहाँ पे भी एक प्रॉब्लम ये है कि डिस्टॉर्शन, ये जो फ्लैट टॉप है जो है मतलब सिंक के कारण जो फ्लैट मतलब पल्स मॉडल सैंपल सिग्नल में जो टॉप फ्लैट है, ये एक डिस्टॉर्शन जनरेट करता है जिसका नाम एपर्चर इफेक्ट है। Due to artificially lengthening the pulse resulting the aperture effect, due to this the distortion will be present in uh, received signal. To overcome this equalizer use किया जाता है रिसीवर साइड। तो इसका सॉल्यूशन है इक्वलाइज़र, ठीक है। मतलब आप जितना आप जो ट्रांसफ़र फंक्शन यहाँ यूज़ कर रहे हो उसका रेसिप्रोकल वहाँ पे मल्टीप्लाई कर दो, सेम सिग्नल मिल जाएगा। उम्मीद करता हूँ आपको तीनों टाइप के सैम्पलिंग समझ आ गए हो बहुत ही ईजी वे में यहाँ पे मैंने एक्सप्लेन किया है। फिर भी कोई डाउट हो तो कमेंट में लिखिए, I will be happy to help you. Thank you guys. Similar type of topics मैं कवर करने वाला हूँ आने वाले वीडियोस में। और गेट पास आ गया, उम्मीद करता हूँ आपकी तैयारी अच्छी चल रही हो। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। Thank you guys.